हेलो दोस्तों आज मैं आपके लेके आई हूँ एक पूरी की रेसिपी पर ये पूरी ना तो आटे की है और रही मैदे की है और ऐसी गजब की पूरी की सुबह बनाएंगे तो शाम को भी आप इसको बहुत अराम से खा पाएंगे क्योंकि ये एज़ेटीस बिल्कुल नरम ही बनी रहती है और आप इसे लंबे सफर पर भी ले जा सकते हैं तो चलिए देर की बात की शुरू करते हैं सबसे पहले गैस पर चड़ाएंगे एक भारी तेले की कड़ाई आप पैन भी ले सकते हैं और इसमें डालेंगे एक कप पानी आप ये मेजरिमेंट एक कटोरी से भी कर सकते हैं और जब पानी में उबाल आ जाए तो इसमें डालेंगे आदी चमच अजवाइन की अजवाइन डाइजेशन में अच्छी है तो डाले जरूर साथ में डालेंगे एक चमच तेल कोई भी कुकिंग वैल आप यहां पर डाल सकते हैं जो आप नुर्मली घर में यू नाश्टे को बना सकते हैं अब यहां पर हम डालेंगे आदा कप चावल का आटा जिस मेजरमेंट से हमने एक कप पानी लिया है उसी का आदा हमने यहां पर आटा डालना है तो इस मेजरमेंट का आपको ध्यान रखना है तो हमारा परफेक्ट डो लगकर तयार होगा बस हमे गैस की फ्लेम यहां पर तेजी रखनी है तेज फ्लेम पर हमें इस डो को यहां पर लगाना है और अच्छे से मिक्स देते वे इसे गाड़ा कर लेना जैसे आटा लगाने का डो होता है चावल का आटा वैसे तो इसली मार्किट से भी मिल जाता है पर आप घर में चावल को ठोकर और उनको पिस्वा सकते हैं तब भी चावल का आटा बनकर तयार हो जाता है तो यह देखिए हमारा डो भी यहां पर अच्छे से सक्त हो गया है पर अब इसमें कहीं कहीं लंग्स दिखाई दे रहे हैं तो इनको भी हम अच्छे से फोल लेंगे और यह देखिए लिए तो आटा हमारा बिल्कुल तैयार है तो चलिए इसको टांसफर कर लेते हैं एक बर्तन मइं आपर और बर्तन में इसको ठोड़ा सह कर लेंगे आप चाहें ऐसे ही कर लिए या फिर थोड़ा सा तेल का हाथ लगा कर भी कर सकते क्योंकि चावल का आटा हाथों पर चिपकता है ऐसा नहीं कि कोई जंजब बाजी है बहुत आसानी से ही सारा काम हो जाता और यह देखिए स्मूध सा आटा लगकर हमारा तेयार हो गया कितना सॉप्ट है न मुझे यहां पर इन दोनों में से किसी भी चीज की जरूत नहीं पड़े क्योंकि आटा हमारा बहुत स्मूध है और देखिए ऐसे ही बेल पा रही हुँ मैं तो यह देखिए किनारे थोड़े फटे-फटे से हैं पर कोई दिकत नहीं किनारों का तो काम ही फटना है तो हम ल गरम होने के लिए रद दिया था और गरम तेल में हमने इस पूरी को डाल दिया और आप देखी सकते हैं डालते ही पूरी हमारी कितने अच्छे से फूलने लगी है बस इसी तरीके से अलटते पलटते वे हम इसको फ्राइ कर लेंगे हमें इसका ज्यादा कलर चेंज नहीं कर देखिए कितने मस्त पूरी बनकर हमारी तयार है इसी तरीके से हम यहाँ पर सारी पूरी या बनाकर रेडी कर लेंगे और जटपट सेकंडों में बनकर यह तयार हो जाती है अगर आपको सफर पर जाना है या फिर घर में ही बनाना है तो आप एक बार इसे जरूर से है ना कितने सॉप्ट और कितनी फुली फुली और कितनी लाइट वेट पूरी आप देखी सकते हैं अंदर से भी हमारी यह कितने अच्छे से पकी हुई है तो आज की रेसिपी आपको अच्छी लगी है तो जादा से जादा वीडियो को शेयर लाइक और चैनल को सब्सक्रा करें अगर आप चैनल पर नए आया तो मिलते हैं नए दिन नए रेसिपी के साथ थैंक्स पर वाचिंग